Brought to you by My11circle. Win first prize 1 crore. Download the app now.
Sports Tak पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वक्त है Cricket Xchange का। Cricket Xchange जो आप the sports Tak dot com पर जाके खेल सकते हैं, जीत सकते हैं ढेर सारा इनाम और इन्फिनिक्स का मोबाइल फोन भी। कल के मुकाबले की बात करें, पंजाब और दिल्ली का मुकाबला था, जहां पंजाब के लिए मस्ट विन मैच था ताकि वो आईपीएल के प्लेऑफ के लिए अपनी दावेदारी रख सकें। हालांकि अब वो दावेदारी कम हो गई है क्योंकि कल का मुकाबला पंजाब हार गई है दिल्ली के सामने। अब उनके पास सिर्फ एक ही मुकाबला है राजस्थान के साथ मैच जीतने का, लेकिन उस जीत के बाद भी क्या वो आगे जाते हैं, समय बताएगा। खैर, कल के मुकाबले की बात करें, शुरुआत दिल्ली की ताबड़तोड़ थी, 213 रन ठोके उन्होंने। अब जिसमें उनचालीस रन जो हैं तीन ओवर में वो हरप्रीत बराड़ ने खाए। इसीलिए कल के मैच में और कल Cricket Xchange में हरप्रीत बराड़ बने हैं बिगेस्ट लूजर, क्योंकि इन्हें विकेट नहीं मिला, ये रन्स भी इन्होंने कंसीड कर दिए और तीन ओवर में उनचालीस रन। कहीं ना कहीं शिखर धवन की वो बात जो वो कह रहे थे कि आ, मेरी बात जहां पर मिडिल ओवर्स में आके स्पिनर्स ने रन लीक कर दिए, आ, पिच ऊपर नहीं कर पा रहे थे, तेज गेंदबाजों को मदद नहीं मिली, लेकिन स्पिनर्स को लाने का मेरा फैसला भी गलत हो गया क्योंकि वही एक ऐसे ओवर थे जहां रन खूब सारे पड़े। शायद हरप्रीत बराड़ के वही ओवर थे जहां पर रन भी पड़े हैं। साथ ही साथ और भी गेंदबाज थे, अकेले मैं इन्हें नहीं बोल रहा हूं, लेकिन इसीलिए बात हो रही है क्योंकि Cricket Xchange में ये बिगेस्ट लूजर के टैग पर हैं। कल देखें इनके माइनस एट रहे टोटल पॉइंट्स और अगर ओपनिंग देखें तीन सौ पचपन दशमलव एक की ओपनिंग थी, लेकिन क्लोजिंग रही दो सौ चौरासी दशमलव एक की, यानी बीस प्रतिशत से अपनी ओपनिंग वैल्यू से नीचे गिरे। कल अगर आप लोगों ने हरप्रीत बराड़ को सिलेक्ट किया होगा एज अ लूजर, यानी कि यार इनका प्रदर्शन नहीं आएगा, तो आप ज़रूर अच्छा इनाम जीते होंगे। लेकिन अगर आपने इन्हें गेनर की कैटेगरी में रखा होगा तो शायद आपका नुकसान भी हुआ होगा। वैसे ही बात करते हैं लियाम लिविंगस्टन की। कल अब आप यहां ये कहेंगे कि यार राइली रूसो भी तो हो सकते थे, लेकिन रन्स तो लियाम लिविंगस्टन के ज़्यादा हैं, चौरानवे रन इन्होंने मारे भी हैं और स्ट्राइक रेट एक सौ पचानवे दशमलव आठ का। हमें अगर इस आईपीएल में देखें तो लिविंगस्टन का सबसे हाईएस्ट स्कोर जो है अब तक मिल गया। इससे पहले इनका हाईएस्ट स्कोर मुंबई के खिलाफ था, लेकिन कल दिल्ली के अगेंस्ट इनकी जो बैटिंग थी, इनका आईपीएल में सबसे बड़ा स्कोर रहा है। ओपनिंग छह सौ अड़सठ की थी, क्लोजिंग रही सात सौ पचपन दशमलव आठ की, यानी अठारह प्रतिशत से ये अपनी ओपनिंग वैल्यू से ऊपर रहे हैं। इसीलिए ये Cricket Xchange में द बिगेस्ट गेनर रहे हैं कल के मुकाबले के लिए। कहीं ना कहीं ये जब बल्लेबाजी कर रहे थे ऐसा लग जरूर रहा था कि लियाम लिविंगस्टन एक बल्लेबाज जो हैं वो वो जो है मुकाबला खींच सकते हैं, वो पंजाब को जिता सकते हैं, बट काफ़ी नहीं था वो भी। अब इसके बाद अगर बात करें टोटल पॉइंट्स इनके एक सौ इकतीस रहे। आ, अब बिगेस्ट गेनर और लूजर जो कल हमने आपको बताया भी था, अभी तक वो सेम चलते आ रहा है पीयूष चावला और सुनील नारायण का। पीयूष चावला 50 लाख का ऑक्शन प्राइस था, टोटल पॉइंट्स 618, गेन दो सौ उन्यासी दशमलव नौ प्रतिशत से ऊपर रहे हैं और हर मैच में, हर मैच के बाद अगर यहाँ ग्राफ देखा जाए तो स्टॉक दोनों खिलाड़ियों का बदलता रहा है। जहाँ पीयूष चावला ऊपर जाते रहे हैं, वहीं सुनील नारायण ऊपर से नीचे आते रहे हैं और हर आ, मैच में इनका प्रदर्शन बहुत ज़्यादा खास नहीं भी है सुनील नारायण का। छः करोड़ इनका ऑक्शन प्राइस था, लेकिन पॉइंट्स सिर्फ तीन सौ चौवन जुटा पाए हैं अभी तक Cricket Xchange में। तो बड़ा आ, सही सा खेल है, आप जा सकते हैं द sports dot com पर, वहां जाके आप खेल सकते हैं Cricket Xchange. वहां पर आपको खिलाड़ियों को पिक करना है कि यार कौन सा खिलाड़ी आज अच्छा प्रदर्शन करेगा, कौन नहीं अच्छा प्रदर्शन करेगा, गेनर में कौन रहेगा, लूजर में कौन रहेगा। अगर आपका सटीक रहता है प्रेडिक्शन तो आप जीतेंगे ढेर सारा इनाम, साथ ही साथ इन्फिनिक्स का मोबाइल फ़ोन भी। Sports Tak के साथ ऐसे ही आप बने रहिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इस तरीके के तमाम videos आपके लिए हम लाते रहेंगे। शुक्रिया।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए sports Tak ऐप।